post vedic period में पॉलिटिकल कंडीशन को डिस्कस करने के बाद में अब हम स्टडी करेंगे सोशल, रिलीजियस और इकोनॉमिक कंडीशन के बारे में। सबसे पहले सोशल कंडीशन। post vedic era में जो सोसाइटी थी वो पेट्रियार्कल सोसाइटी थी, फैमिली जॉइंट हुआ करती थी, सोसाइटी चार वर्णों में डिवाइड थी और इन चार वर्णों का डिसीजन होता था बर्थ के बेसिस पर। अगर हम कंपैरिजन करें ऋग्वैदिक एरा से तो ऋग्वैदिक एरा में चार वर्ण थे लेकिन उनका डिसीजन प्रोफेशन के बेस पर होता था। मतलब अगर आप ब्राह्मण का काम कर रहे हैं तो आप ब्राह्मण कहलाओगे, अगर आप क्षत्रिय का काम कर रहे हैं तो आप क्षत्रिय कहलाओगे। लेकिन post vedic era में अगर आपने ब्राह्मण फैमिली में जन्म ले लिया तो आप ब्राह्मण कहलाओगे, चाहे आपका वर्क जो है, आपका काम जो है वो कुछ भी हो। post vedic era में कुल और गोत्र जो वर्ड है उनका मेंशन मिलता है। इसके अलावा जो सोशल इनइक्वलिटी थी वो बिल्कुल भी नहीं थी। हालांकि जो ब्राह्मण कैटेगरी थी, जो चार वर्णों में जो ब्राह्मण थे उनको सोसाइटी में सिंबॉलिक सुप्रीमेसी दे रखी थी post vedic era में। इसके अलावा जो ओवर प्रोडक्शन होता था उसकी अथॉरिटी दे दी गई थी क्षत्रियों को कि आपके पास में जिम्मेदारी है, आपको अथॉरिटी दी जाती है कि जो भी ओवर प्रोडक्शन होगा वो क्षत्रियों को दिया जाएगा। इसका मतलब ऐसा नहीं है कि सभी क्षत्रियों को ये जिम्मेदारी दी गई थी। क्षत्रिय मतलब जो प्रोटेक्ट करते थे उस सोसाइटी को, उस राज्य को, मतलब इनडायरेक्टली जो किंग हुआ करते थे। और किंग जो हमने ये देखा भी है पॉलिटिकल कंडीशन में कि काफी सुप्रीम पावर बन गया था post vedic era में आते आते किंग की पोस्ट। तो इनडायरेक्टली जो ओवर प्रोडक्शन की पावर है वो दे दी गई किंग को। अब यहाँ पर post vedic era में जो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र हैं, इनको कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड से यहाँ पर रिलेट किया जाता था। तो ये जो नेम है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन इस तरीके से आ जाएगा कि एक तरफ आपको ये जो चार वर्ण हैं इनका नाम दे दिया जाएगा और ये वर्ड्स हैं ये दे दिए जाएंगे और फिर मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। तो ब्राह्मण को अदाई के नाम से जानते थे, क्षत्रिय जो है उनको बलिहर के नाम से, वैश्य को अनश्य बलिकृत के नाम से और शूद्र को अनश्य प्रेष्य के नाम से। अब कुछ ऐसे एग्जाम्पल मिलते हैं post vedic era में कि जो वीमेन की कंडीशन है वो डिक्लाइन हो गई थी। हम कुछ ऐसे एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे, जैसे कि Atharva Veda में ये बोला गया कि कोई भी पर्सन के जीवन में अगर दुख है तो उसके दुख का जो सोर्स है वो बेटी होती है। तो ये एक एग्जाम्पल मिलता है जिसके बेसिस पर ये बोला गया कि post vedic era में वीमेन की जो, अ, पोस्ट है, वीमेन की जो कंडीशन है वो डिक्लाइन हुई थी। नेक्स्ट एग्जाम्पल है मैत्रायणी जो Samhita है वहां पर यह बोला गया है कि वीमेन जो है वो अल्कोहल और गैम्बलिंग की तरह ही एक बुराई है। और बृ-, अ, बृहद आरण्यक उपनिषद जो है वहां पर याज्ञवल्क्य और गार्गी का एक कन्वर्सेशन होता है सोल को लेकर के, आत्मा को लेकर के। राजा जनक के कोर्ट में ये कन्वर्सेशन चलता है और इसमें गार्गी अपनी तरफ से जो पक्ष रखती है वो काफी मजबूत होता दिखाई देता है। और तब याज्ञवल्क्य गार्गी को बोलता है कि गार्गी चुप हो जा, नहीं मैं तुम्हारा सर फोड़ दूंगा। ये कुछ स्टेटमेंट जिनसे ये बोला गया कि post vedic era में वीमेन की कंडीशन डिक्लाइन हुई। हालांकि जो post vedic era है उसमें वीमेन को एजुकेशन का राइट था, जैसे कि एग्जाम्पल हमें मिलते हैं गार्गी और मैत्रेय।
अब बात आती है विडो रीमैरिज की। तो विडो रीमैरिज होता था पोस्ट वैदिक एरा में और ऋग्वैदिक एरा में भी विडो रीमैरिज होता था। नियो कस्टम ऋग्वैदिक एरा और पोस्ट वैदिक एरा दोनों में एग्जिस्ट करती है ये कस्टम। इसके अलावा चाइल्ड मैरिज का कोई भी एग्जाम्पल हमें पोस्ट वैदिक एरा में भी नहीं मिलता है और ऋग्वैदिक एरा में भी नहीं मिलता था। हालांकि डोमेस्टिक स्लेवरी जो है वो एग्जिस्ट करने लग गई थी पोस्ट वैदिक एरा में। अब बात आती है इकोनॉमिक कंडीशन की। हम ये डिस्कस कर चुके हैं कि 1000 B.C के टाइम में आयरन ओर का इन्वेंशन हो जाता है। अब आयरन ओर का इन्वेंशन हो जाता है तो एग्रीकल्चर करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो गया। तो पोस्ट वैदिक एरा के आते आते जो लोग हैं वो एग्रीकल्चर की तरफ इन्फ्लुएंस होने लग गए और पोस्ट वैदिक एरा की जो इकोनॉमी है वो एग्रीकल्चर बेस्ड डेवलप हो गई। Atharva Veda में ये बोला गया है कि एक राजा थे पृथु पृथुवैन्य, उन्होंने एग्रीकल्चर करना सबसे पहले स्टार्ट किया था और Atharva Veda में ही एग्रीकल्चर की जो भी टाइप्स हैं, जो भी मेथड्स हैं, उन सभी को Atharva Veda में ही मेंशन किया हुआ है। हालांकि जो Atharva Veda है उसमें लोकस्ट के बारे में भी मेंशन किया हुआ है। लोकस्ट होते हैं टिड्डी। 2020-21 में हमारे India का जो वेस्टर्न पार्ट है, वेस्टर्न बॉर्डर पाकिस्तान से सटी हुई जो बॉर्डर है, जिसमें राजस्थान, हरियाणा, गुजरात वाला जो रीजन आता है, वहां पर ये टिड्डी अटैक देखने को मिला, जिसकी वजह से फार्मर्स काफ़ी ज़्यादा परेशान हुए और ये जो इशू है वो नेशनल इशू भी बना था। तो Atharva Veda में टिड्डी के बारे में बताया हुआ है, लोकस्ट के बारे में मेंशन किया हुआ है। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको ध्यान में रखना है। हालांकि हमने जब ऋग्वैदिक एरा डिस्कस किया था तब हमने ये देखा था कि जो Aryans हैं वो एनिमल हस्बेंड्री के ऊपर उनकी इकोनॉमी डिपेंड करती थी, लेकिन पोस्ट वैदिक एरा के आते आते एग्रीकल्चर डेवलप हो गई, एग्रीकल्चर के ऊपर लोग फोकस हो गए, लेकिन एनिमल हस्बेंड्री के ऊपर अभी भी वो लोग ध्यान देते थे। अभी भी पोस्ट वैदिक एरा में भी उन लोगों के, आर्यन लोगों के काऊ और होर्से जो हैं वो फेवरेट एनिमल के रूप में थे। सरप्लस प्रोडक्शन होने लग गया था, तो सरप्लस प्रोडक्शन को बेचने के लिए कुछ ऐसी मंडी जैसी जगह जो है वो एस्टेब्लिश होने लग गई, तो अर्बन कल्चर post vedic era आते आते डेवलप होने लग गया था। इसके अलावा कुछ इंडस्ट्री भी डेवलप हुई थी जिसमें टेक्सटाइल, लेदर और मेटल इंडस्ट्री है। हालांकि अगर हम बात करें कि करेंसी सिस्टम अभी भी डेवलप नहीं हुआ था, अभी भी काऊ और निस का यूज़ किया जाता था करेंसी के रूप में, जैसे कि ऋग्वैदिक एरा में यूज़ किया जाता था, और जो बार्टर सिस्टम है उसको अभी भी प्रैक्टिस की जाती थी। अब बात आती है रिलीजियस कंडीशन की। रिलीजियस कंडीशन में अगर हम देखें तो नेचुरल पॉलीथिज्म था, मतलब एक तरीके से प्राकृतिक बहुदेववाद था। मोनोथिज्म भी था, मतलब एक देव की भी पूजा करते थे, और हिनोथिज्म था। हिनोथिज्म क्या होता है, हमने जब ऋग्वैदिक एरा डिस्कस किया तब भी इसको देखा है। हिनोथिज्म में ये होता है कि किसी स्पेशल प्रोफेशन के बेसिस पर, किसी स्पेशल एक्ट के टाइम में किसी स्पेशल देवी देवता की पूजा करना, किसी स्पेशल गॉड गॉडेस की पूजा करना, ये होता है हिनोथिज्म। जैसे कि आप मंडे को शिवाजी, शिव जी की पूजा करते हो, ट्यूसडे को ट्यूसडे को आप पूजा करते हो हनुमान जी की, या फिर जैसे कि आपको घर की स्थापना करनी है तो आप गणेश जी की पूजा करोगे। अगर आपको कहीं कहीं जा रहे हो, रात का टाइम है और आपको डर लग रहा है तो आपको लगता है कि उस टाइम हनुमान जी आपकी हेल्प करेंगे, तो किसी स्पेशल वर्क, स्पेशल टाइम के अकॉर्डिंग किसी देव की पूजा करना, वो होता है हीनोथिज्म। इसके अलावा निर्गुण भक्ति भी पोस्ट वैदिक एरा में भी अवेलेबल थी और ये ऋग्वैदिक एरा में भी निर्गुण भक्ति पे लोग पूजा करते थे, निर्गुण भक्ति को भी लोग मानते थे। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो रिलीजियस कंडीशन थी, इस तरीके से उस टाइम जो है वो देवताओं की पूजा करते थे। अब बात आती है कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट देवता थे पोस्ट वैदिक एरा में। अब अगर हम बात करें ऋग्वैदिक एरा की तो उस टाइम थे जो वरुण भगवान थे, इंद्र थे और अग्नि, ये इंपॉर्टेंट देवी देवता थे। लेकिन पोस्ट वैदिक एरा आते आते ब्रह्म, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, जो अभी प्रेजेंट टाइम में भी हमारे इंपॉर्टेंट देवी देवता हैं, इंपॉर्टेंट डेइटीज हैं, उनके रूप में हम आज भी उनकी पूजा करते हैं, सनातन धर्म आज भी उनको मानता है, सेम वो देवी देवता आते, मतलब पोस्ट वैदिक एरा में ये इंपॉर्टेंट गॉड गॉडेसेस के रूप में सामने आए थे। ब्रह्मा को बोला गया कि इन्होंने क्रिएट किया है सोसाइटी को, पूरी इस अर्थ को। विष्णु के बारे में ये बोलते हैं कि वो क्या करते हैं, वो पालनहार हैं इस सोसाइटी के, और महेश के बारे में शिव जी भगवान के रूप में बोलते हैं कि डिस्ट्रॉयर है। जब लगता है कि पाप बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं तो वो इस पूरी सोसाइटी को ख़त्म कर देंगे, पूरे अर्थ को ख़त्म कर देंगे, और फिर उसके बाद में दोबारा से ब्रह्मा जो है वो इस सोसाइटी को, इस अर्थ को दोबारा से इसको जनरेट करेंगे। पोस्ट वैदिक एरा आते आते जो यज्ञ सेरेमनी है वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो गई थी। ऋग्वैदिक एरा में हमने डिस्कस किया था कि जो यज्ञ की जो सेरेमनी है वो काफ़ी ज़्यादा सिंपल होती थी, हर कोई पर्सन यज्ञ परफॉर्म कर सकता था, लेकिन पोस्ट वैदिक एरा में इसको कॉम्प्लिकेटेड बनाया गया, rituals को और ज़्यादा इंसर्ट किया गया। ये डिसाइड किया गया कि ब्राह्मण जो है, क्योंकि हमने देखा था कि सोसाइटी में ब्राह्मण को एक सुप्रीमेसी पावर दी गई, तो ब्राह्मण ही यज्ञ करवा सकते हैं, इस तरीके की कुछ चीज़ें जो हैं वो इंसर्ट हो गई। इसके अलावा ब्राह्मण जो है वो ही यज्ञ करवा सकते थे। मुंडक उपनिषद के अकॉर्डिंग बोले तो rituals जो हैं उनको एक ब्रोकन बोट के रूप में एक्सप्लेन किया गया है कि ये जो rituals हैं वो कहीं भी आपको डुबा देंगी। पुषाण, पुषाण जो है उनको शूद्रों को देवता के रूप में पूजा जाने लगा और ऋग्वैदिक एरा में ये जो पुषाण है इनको कैटल के देवता के रूप में पूजा जाता था। इसके अलावा जो ज्ञान मार्ग है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर बन गया था पोस्ट वैदिक एरा में आते आते। इसके अलावा हाँ, हालांकि देखो ये सारे रिचुअल सब कुछ परफॉर्म किए जा रहे थे, लेकिन आइडोल वर्शिप मतलब एक तरह मूर्ति पूजा और जो टेम्पल्स हैं उनके कहीं भी एविडेंस नहीं मिलते हैं। और जो मोक्ष का, मोक्ष का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर बन गया था। इसके अलावा पोस्ट वैदिक एरा में जो लोग हैं वो ब्लैक मैजिक को भी मानते थे, ठीक है, जादू टोना, अंधविश्वास, इनमें विश्वास करने लग गए थे। तो ये हमने पोस्ट वैदिक एरा उसको कंप्लीट किया। एक तरीके से इनडायरेक्टली अगर हम देखें तो वैदिक एरा को हमने कंप्लीट कर लिया है। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमारे Telegram channel के साथ में भी जुड़ सकते हैं। Telegram channel का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ पर बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आप सभी के साथ में शेयर की जाती हैं। Okay, thank you.